हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में firewall को कैसे disable या turn off करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। firewall को disable इनेबल यानी turn off turn on करने के लिए बहुत सारा तरीका है, उनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको करना है। पहला तरीका के लिए आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जीपी एडिट, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा एडिट ग्रुप पॉलिसी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको आप बड़ा कर लीजिएगा ताकि अच्छी तरह आपके केस में भी दिखे। यहाँ पे मैं इसको बड़ा कर देता हूँ। ऐसे ही आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से आप बड़ा कर लीजिएगा ताकि सारा पाथ आपको क्लियर दिखे। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन, इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क कनेक्शन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसके नीचे यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो डिफेंडर, या नहीं तो आप चलिए इसको मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे, इस तरह से बड़ा कर लीजिएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो डिफेंडर, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो प्रोफाइल दिख जाएगा, एक डोमेन एक स्टैंडर्ड। सबसे पहले हम बात करते हैं डोमेन के लिए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डोमेन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको राइट साइड में कुछ ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा window defender firewall protection all network connection, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। इस तरह से डबल क्लिक कीजिएगा। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यदि इसको disable करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको आपको disable कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसी तरह यदि जब कभी भी आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से disable इनेबल करना चाहते हैं यहाँ पे आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो आपको क्या करना है, सेम सेटिंग आपको स्टैंडर्ड प्रोफाइल के लिए भी करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टैंडर्ड प्रोफाइल के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद राइट साइड में यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा window defender firewall protection all network connection, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे भी सेम चीज करना है। यदि आप इसको disable करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप इसको disable कर सकते हैं। इसी तरह यदि आप इसको इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप इसको इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से disable या इनेबल करना चाहते हैं वो सेटिंग यहाँ पे आपको अपने हिसाब से कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ से क्लिक करके यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप ओपन करके यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको दिख जाएगा firewall नेटवर्क प्रोटेक्शन, इसके ऊपर आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं। यानी तो दूसरा तरीका यह है कि आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा firewall एंड नेटवर्क प्रोटेक्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आप सेम चीज यहाँ से भी कर सकते हैं। यदि आपको इसको ऑफ करना होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको ऑफ कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है, यहाँ से आप बैक आ जाइएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्राइवेट नेटवर्क होगा, इसको भी आप ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से आप ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह यदि आपको on करना होगा तो यहाँ से on कर सकते हैं, यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो सेम सेटिंग भी आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप बैक आ जाइएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा पब्लिक नेटवर्क, इसके लिए भी करना चाहते हैं तो सेम सेटिंग आपको यहाँ से भी कर देना है। ऑफ करना होगा तो यहाँ से आप ऑफ करके disable कर सकते हैं। इसी तरह इनेबल करना चाहते हैं, यदि on करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको बैक आ जाना है, तो यहाँ पे भी आप अपने हिसाब से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको आ जाना है। अब यदि आप firewall नोटिफिकेशन सेटिंग को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा firewall नोटिफिकेशन सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो नोटिफिकेशन के नीचे यहाँ पे आपको दिख जाएगा मैनेज नोटिफिकेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ऑफ कर दीजिएगा। यदि नोटिफिकेशन ऑफ करना चाहते हैं तो इसको भी आप ऑफ कर सकते हैं, इसको भी ऑफ कर सकते हैं, यानी disable कर सकते हैं। इसी तरह यदि आपको नोटिफिकेशन को on करना होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप on कर सकते हैं, यहाँ से क्लिक करके on कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ से आप नोटिफिकेशन को भी disable इनेबल कर सकते हैं, यानी ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आप रीस्टार्ट करके चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये सेटिंग किए थे ये सेटिंग सेव हो गया होगा। यानी तो एक और तरीका है इसको disable इनेबल करने के लिए, आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ से भी क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आप सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ पे सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, व्यू आई के आगे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सिस्टम एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो डिफेंडर firewall, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है security some setting are manage by your system administrator. यहाँ पे इसीलिए आ रहा है क्योंकि हमने जो पहला वाला मेथड बताया था आपको, पहले वाले मेथड में यानी जीपी एडिट के थ्रू जो यहाँ पे हमने disable किया था उसी के कारण यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अभी हम यहाँ पे disable कर दिए थे इसलिए यहाँ पे disable हो गया है। यदि आपके केस में भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो वहां से जाके आपको इसको इनेबल disable कर लेना है। एक और तरीका यह है कि आपको क्या करना है, यहाँ पे turn window defender firewall on off करना होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेम चीज दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे window security manage by system administrator इस तरह का आ रहा है। यहाँ से आप इनेबल disable नहीं कर सकते हैं। ऐसे ही प्रॉब्लम आपके केस में भी आता है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको सॉल्व करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसको आप मिनिमाइज कर दीजिएगा, यानी तो इसको आप यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा।
इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ग्रुप पॉलिसी। ग्रुप पॉलिसी टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिट ग्रुप पॉलिसी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, यानी वैसा ही विंडो ओपन हो जाएगा जो आपको मैं पहला वाला मेथड बताया था, सेम विंडो यहाँ पे आपको ओपन हो जाएगा। तो सेम तरीके से इस विंडो को आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ से आप इसको बड़ा कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन। इसके नीचे यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडमिनिस्ट्रेटर टेम्पलेट, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क कनेक्शन, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो डिफेंडर firewall, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो प्रोफाइल दिख जाएगा, एक डोमेन एक स्टैंडर्ड प्रोफाइल। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको डोमेन प्रोफाइल सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, राइट साइड में आना है। राइट साइड में आने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा window defender firewall protection all network connection. आपको क्या करना है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप यहाँ से disable है तो आपको क्या करना है, यहाँ से इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनेबल पे क्लिक करके इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई पे कर देना है क्लिक। इसी तरह यदि आपके केस में इनेबल है उसको आपको disable करना है तो यहाँ से आप disable पे क्लिक करके अप्लाई पे क्लिक कर दीजिएगा, यानी disable पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, अप्लाई पे क्लिक कर देना है। तो ये सेटिंग आप अपने हिसाब से यहाँ पे कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नोट कॉन्फ़िगर के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसी तरह सेम सेटिंग आपको स्टैंडर्ड प्रोफाइल के लिए भी करना है। यहाँ पे भी आपको सेम सेटिंग करना है। यहाँ पे डबल क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आप disable इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे इनेबल कर लीजिएगा, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कीजिएगा। इसी तरह यदि आप disable करना चाहते हैं तो यहाँ पे disable पे क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करके बाहर आ जाइएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये सेटिंग हट चुका है, पहले यहाँ पे आ रहा था। इसके बाद यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप यहाँ से भी यदि इसको इनेबल करना चाहते हैं, इसको भी इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप इसको इनेबल कर सकते हैं। disable करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप इसको disable कर सकते हैं। ऐसे ही चेंज नोटिफिकेशन सेटिंग भी आप यहाँ से चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं। यदि रिस्टोर डिफॉल्ट करना है तो यहाँ से आप रिस्टोर डिफॉल्ट कर सकते हैं। एडवांस सेटिंग करना होगा तो यहाँ से क्लिक करके आप एडवांस सेटिंग कर सकते हैं। वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। यदि आपको चाहिए इसका ट्यूटोरियल तो आप कमेंट कीजिएगा, इसके बारे में भी वीडियो बता दूंगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.